क्या आप खल्पना कर सकते हैं कि देश का प्रधानमंत्री किसी जीले के DM को फोन करें और वो भी रात 10 बजे यह बात एकदम सच है और जिस DM को फोन किया गया था उन्होंने इस घटना के कुछ वक्त बाद किसी दूसरे शख्स ने सोशल मीडिया पर यह बात शेर की घटना की जानकारी दिने वाले ने उस IAS अफसर का नाम नहीं लिखा है जिसे PM नरेंद्र मोधी ने रात 10 बजे फोन किया लेकिन बताया जा रहा है कि यह अफसर है नौर्थ त्रिपुरा के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट संदीप महात में प्रधान मंत्री ने क्योंकि RDM को फोन दरसल पिछले महीने मीडिया में कबर आई थी कि नाशनल हाइवे 208 की खराब हालत की वज़े से त्रिपुरा में जरूरी सामान और तेल की सप्लाई ठप हो गई है इसकी बज़े से चीजों की कीमतें आसमान में पहुँच गई है यह हाईवे त्रिपुरा को बाकी देश से जोड़ता है जब मामला PM मोदी को पता चला तो उन्होंने 21 जलाई को रात 10 बज़े सीधे DM संदीप महात में को फोन मिलवा दिया फोन करने वाले ने जब कहा कि प्रदानमंत्री जी आप से बात करना चाहते हैं तो वो DM का दिमाग सन रह गया सोशल मीडिया की पोस्ट के मताबिक उनके पैर बुरी तरह कापने लगे थे कुछ सेकेन में ही कॉल ट्रांस पर हो गई और दूसरी तरफ प्रदानमंत्री मोदी थे देर रात फोन करने के लिए माफी मांगी पोस्ट लिखने वाले ने DM के हवाले से बताया है कि बात चीट शुरू करने से पहले प्रदानमंत्री ने उनसे इतनी देर रात में फोन करने के लिए माफी मांगी फिर कहा कि काम जरूरी है इसलिए इस वक्त कॉल किया है फिर उन्होंने हाईवे के बारे में पूछा और यह भी पूछा कि इसे ठीक करने के लिए क्या करना होगा मोडी ने बताया कि मैंने असम और त्रिपुरा के अधिकारियों से भी बात कर ली है और सड़की मरमत के लिए जो भी जरूरत है वो मिल जाएगा उसके बाद डी एम रात भर सो नहीं पाए अगले दिन से ही काम शुरू हो गया अगली सुबह जी एम जब अपने दफ्तर पहुँचे तो त्रेपुरा सरकार असम सरकार और केंद्रिये ट्रांस्पोर्ट मंत्रा लेके अधिकारियों के फोन आने शुरू हो गए पंद्रा किलोमीटर के खराब हिस्से के लिए फंड जारी हो चुका था डी एम इसके फोरन बाद अपने कुछ अधिकारियों के साथ हाईवे पर पहुच गए वहां उन्होंने देखा कि असम सरकार की ओर से भीजे गई छे जैसी भी मशीने काम शुरू भी कर चुकी थी टीन साओ ट्रकों से अगले चार दिन तक पत्थरों इंटों और सीमेंट की सप्लाई हुई लोकल मजदूरों की मदद से त्रिपुरा के PWD विभाग के इंजिनियरों ने चार दिन के अंदर सड़ खुलवा दी इसके बाद त्रिपुरा में जरूरी समान के लिए मचा हाहा कार खत्म हो गया बिना किसी शोर शराबे चुपचाब काम प्रधानमंत्री ने सभी एजेंसियों को आपस में मिलवा दिया था और DM को खुद फोन करके कामकाज की देखरे की जिम्मेदारी सौब दी थी युद स्तर पर हाईवे को ठीक भी कर दिया गया लेकिन मीडिया में यह बात नहीं आने पाई 31 जुलाई तक हाईवे पर ट्राफिक पूरी तरह है नॉर्मल हो गया तब कुछ अकबारों में सिर्फ यह खबर छपी की सड़क ठीक होने से सामान सप्लाई का काम ठीक हो गया है DM संदीप महातमे ने भी इस बारे में कुछ नहीं बताया कि यह काम कैसे हुआ है उन्होंने कहीं भी PM से हुई अपनी बातचीत की पुष्टी या ख़ंडन नहीं किया है महातमे ने फेस्बुक पर सिर्फ एक पोस्ट लिख कर यह बताया कि नॉर्थ अत्रिपुरा की हमारी टीम ने बहुत अच्छा काम किया है हमने नैशनल हाइवे 208 पर 15 किलोमीटर हिस्से की मरमत का काम सिर्फ अच्छ दिन में पूरा कर दिया है 360 ट्रकों और जेसी भी मशीनों की बदौलत त्रिपुरा में जन जीवन सामाने हो पाया है इंधन से लेकर खाने पीने की चीजों के ट्रक पहुँचने लगे हैं लोकल लोगों की मदद के बिना यह काम नहीं हो सकता था इस बीच यह ख़वर भी है कि रोड टांस्पोर्ट मंतरी नितिन गर्ड करी ने एखलान किया है अधिकारियों को सीधे फोन करते हैं मुदी इस घटना के सामने आने के बाद यह सवाल उठने लगा है कि क्या वापई प्रधान मंतरी मुदी काम करवाने के लिए अधिकारियों को सीधे फोन करते हैं 2014 में सरकार बनने के वक्त भी यह बात सामने आई थी कि मूदी ने देश भर के सरकारी अधिकारियों के नमबरों की एक डायरेक्टरी बनवाई है। इसके जरिय वो हर उस काम पर नजर रखते हैं जिनमें उनकी सीधी रुची होती है। बनारस के एस पी रहे प्राजल यादव ने भी एक बार प्रधानमंत्री से बात का जिक्र किया था। हाला कि इस तरह सीधे टॉट पर करवाए जाने वाले कामों का जिक्र न तो कभी प्रधानमंत्री की तरफ से और नहीं उन अधिकारियों की तरफ से किया जाता है। त्रिपुरा के नाशनल हाइवे 278 की हालत और मरम्मत की कुछ दस्वीरे आप देख सकते हैं।